Hello everyone, welcome to our channel. आज है ब्लाउज़ क्लास का चौथा दिन। इससे पहले हमने तीन क्लासेस आप सभी के साथ शेयर की है। अगर आपने ब्लाउज क्लास के तीनों वीडियो को नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे दूंगी, जहां पर क्लिक करके आप उन तीनों क्लास को देख सकते हैं। तो यहाँ तक हमने फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट को बनाना देख लिया था। अब हम सादा ब्लाउज बना रहे हैं। सबसे पहले शुरुआत सादे ब्लाउज से होती है ना, तो हम इसमें टक्स लगाना सीखेंगे कि टक्स का मेज़रमेंट कैसे होता है, प्लेट्स कैसे डाली जाती है और पीछे का जो हिस्सा होता है, बैक पार्ट होता है, इसमें भी प्लेट डालते हैं। तो इसमें दो प्लेटें डलती है, वो किस मेज़रमेंट के अनुसार डलती है सारा मैं बताऊंगी और पूरा फॉर्मूले के अकॉर्डिंग बताऊंगी। बस आपको वीडियो पूरा देखना है। तो आप किसी भी साइज़ में प्लेट्स कैसे डालना है, हम आज चार टक्स बनाना सीखेंगे। इसमें सादा ब्लाउज कहा जाता है जिसे। बस आप वीडियो पूरा देखिए, स्किप मत कीजिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा। सबसे पहले हम इसमें बैक के पार्ट में यानी कि पीछे के हिस्से में प्लेट डालना सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये देखिए इधर जो लिखा हुआ है, इसीलिए मैं इसे इस तरीके से फोल्ड कर देती हूँ अंदर की साइड से, ताकि हम टक्स की मार्किंग करें तो आपको अच्छे से क्लियर नज़र आए। तो देखिए इस तरीके से मैंने फोल्ड कर दिया है इसे। अब सबसे पहले जब भी आप टक्स लगाएं तो एक फॉर्मूला होता है इसका, बैक में हम दो टक्स लगाते हैं तो जो भी आपका चेस्ट होता है उसका आपको दसवां हिस्सा निकालना होता है। ठीक है, कौन सा हिस्सा? दसवां हिस्सा। चेस्ट चाहे कुछ भी हो, ठीक है, जैसे मेरे केस में चेस्ट यानी कि सीना थर्टी फोर है तो थर्टी फोर का हम दसवां हिस्सा निकालेंगे, यानी कि इसे दस से आपको भाग दे देना है, है ना। कोई भी चेस्ट हो आपको ऐसे ही करना है, इससे एक परफेक्ट निकल कर आता है टक्स का मेज़रमेंट। जैसे मैंने थर्टी फोर का दसवां हिस्सा निकाला तो मेरा थ्री पॉइंट फोर आया, है ना। ये टक्स की लंबाई नहीं है, हमें गले के यहाँ से टक्स की कितनी दूरी लेनी है ये निकल कर आएगी आपकी, है ना। अब ऐसे में आपका चालीस सीना है, जो भी आपका सीना है आपके केस में आपको उसका दसवां हिस्सा निकाल देना है, यानी कि उसे दस से भाग दे देना है। जैसे चालीस का हमारा चार इंच आएगा, छत्तीस का हमारा थ्री पॉइंट सिक्स आएगा। तो ऐसे अलग-अलग साइजेस के लिए आपको निकाल लेना है। तो देखिए हमारा थर्टी फोर के हिसाब से मेज़रमेंट कितना आया, थ्री पॉइंट फोर। तो अब आपको गले के यहाँ की तरफ से बंद भाग की तरफ से इंच टेप रखना है और इस तरीके से थ्री पॉइंट फोर पर निशान लगाना है। अब मैंने, आप सोच रहे होंगे कि इंच टेप नीचे क्यों रखी है, नीचे इसलिए रखी है क्योंकि टक्स की लंबाई के ऊपर डिपेंड करेगा ना, तो हम ज़्यादा ऊपर भी इंच टेप नहीं रखेंगे, है ना।
तो मैंने नीचे की तरफ इंच टेप रखी है और थ्री भी आ सकता है आपका। जैसे अगर तीस सीना होता तो आप तीन इंच पर निशान लगाते, चालीस सीना होता तो हम चार इंच पर निशान लगाते। तो इस तरीके से परफेक्ट टक्स का मेज़रमेंट निकल जाता है इस फॉर्मूले से। तो आप ज़रूर ध्यान रखें इस फॉर्मूले को। तो देखिए मैंने थ्री पॉइंट फोर पर निशान लगा दिया, ये हमारी टक्स की दूरी हो गई। अब आती है टक्स की लंबाई की बारी। तो देखिए टक्स की लंबाई गले के ऊपर डिपेंड करती है कि गला छोटा है या बड़ा है। अगर गला छोटा है तो आप साढ़े पाँच इंच तक का भी टक्स ले सकते हैं, यानी कि टक्स की लंबाई। और अगर गला बड़ा है तो दो, ढाई, तीन, चार इतनी लेंथ भी ले सकते हैं, दो भी ले सकते हैं हम टक्स की लेंथ। डिपेंड करता है गले की लंबाई के ऊपर। अभी हमारा गला छोटा है इसलिए मैं पाँच इंच ले रही हूँ। यहाँ पर मैंने पाँच इंच पर निशान लगा दिया है। अब यहाँ पर सीधी लाइन बना देंगे, इसे हटा देते हैं और एक सीधी लाइन बना देते हैं। टक्स जो होता है उससे ब्लाउज़ जो होता है ना पीछे से उठता नहीं है। अगर आप ये सोच रहे हैं कि टक्स लगाना क्यों ज़रूरी है, तो टक्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ब्लाउज़ पीछे से उठेगा नहीं और परफेक्ट फिटिंग देगा। अब ये जो लाइन है ना, इस लाइन के दोनों तरफ आपको आधा आधा इंच पर एक निशान लगाना है। ये देखिए आधा इंच मैंने इस तरफ लगाया, आधा इंच इस तरफ लगाया। ये सभी के लिए यही रहेगा, आधा आधा इंच ही है ना। अब यहाँ से यहाँ मिलाते हुए तिरछी लाइन दे देंगे हम। आपको पता हो तो मैंने ब्लाउज़ क्लास थ्री में कहा था कि हम एक इंच टक्स के लिए एक्स्ट्रा ले रहे हैं ना, वो इसीलिए हमने एक्स्ट्रा लिया था, ठीक है। तो देख सकते हैं आप, ये हमारा बैक पार्ट का यानी कि पीछे के हिस्से का टक्स बन गया है। ये टक्स अगर आप इस तरीके से परफेक्ट बनाते हैं ना तो फिटिंग बहुत परफेक्ट आएगी। अब ये जो टक्स है ना, ये इस तरफ भी लिया जाता है। जैसे कि अगर हमारा कपड़ा है तो हम क्या करते हैं, चौक से जो निशान रहता है ना तो उसको इस तरीके से फोल्ड करके डैप डैप करते हैं। तो क्या होता है कि निशान दोनों तरफ आ जाते हैं, लेकिन अभी मेरा मार्कर है तो यहाँ निशान नहीं आए, तो मैंने इसीलिए इस तरफ भी निशान ले लिए हैं। तो पीछे का पर्दा, पीछे का हिस्सा कुछ इस तरीके से रहता है। दो टक्स आते हैं पीछे, और टक्स की लंबाई जैसे कि मैंने कहा गले के ऊपर डिपेंड करती है। तो इस तरीके से आपको पीछे के हिस्से में टक्स लगाना है। अब बात करते हैं फ्रंट पार्ट की। तो ये देखिए मैंने आगे का हिस्सा ले लिया है। हम इसमें चार टक्स लगाना सीखेंगे, यानी कि चार प्लेट। तो इसे भी मैं इधर प्लेन साइड से फोल्ड कर लूँगी ताकि निशान अच्छे से नज़र आए आपको। तो इस तरीके से मैंने फोल्ड कर दिया है। अब फोल्ड करने के बाद सबसे इम्पॉर्टेंट बात, मेरे अकॉर्डिंग चार टक्स बनाए, प्रिंस कट बनाए, बस्ट पॉइंट हमेशा हमें ध्यान रखना है, इसी के बेस पर हमारा टक्स बनता है। और परफेक्ट टक्स और परफेक्ट फिटिंग चाहिए ना तो बस्ट पॉइंट ज़रूर निकालिए आप। बस्ट पॉइंट अगर आपको निकालना नहीं आता है तो मैं एक ट्रिक वाला वीडियो भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, और बॉडी से कैसे मेज़र करना है इसका भी लिंक दे दूंगी, तो दोनों वीडियो आप देख लेना। बॉडी से मेज़र नहीं करना आता है तो आप वो ट्रिक वाला वीडियो देख लो, और बॉडी से मेज़र करना सीखना है तो वो वाला देख लो। तो दोनों वीडियो आप देखना, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। तो चलिए हम बॉडी से मेज़र करा हुआ मेरा जो नाप है उसके अकॉर्डिंग हम बस्ट पॉइंट का निशान लगाएंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे जो ये आपका शोल्डर है ना, यहाँ पर बीच में इंच टेप रखेंगे हम इस तरीके से। ये देखिए, बीच में इंच टेप रखने के बाद अब बस्ट पॉइंट जो होता है ना, किसी का नौ भी होता है, किसी का दस भी होता है, किसी का ग्यारह भी होता है, है ना। अब मेरे केस में जो बस्ट पॉइंट है वो है साढ़े नौ इंच, ठीक है। तो साढ़े नौ में मैं आधा इंच प्लस करूँगी। अब आधा इंच क्यों प्लस करते हैं, क्योंकि जो शोल्डर रहता है ना, ऊपर सिलाई में हमारा चाहिए होता है आधा इंच कपड़ा, इसीलिए आपका जो भी बस्ट पॉइंट, इसे डार्ट पॉइंट भी कहते हैं लोग, तो जो भी आपका डार्ट पॉइंट है उसमें आप आधा इंच प्लस कीजिए। अगर आपका नौ है तो साढ़े नौ कीजिए, दस है तो साढ़े दस कीजिए। सभी के केस में आपको ऐसा करना है, क्योंकि शोल्डर को जोड़ेंगे ना तो आधा इंच सिलाई में चला जाएगा, इसीलिए जो भी आपका बॉडी से निकल कर आ रहा है ना उसमें आधा इंच ऐड कीजिए। मेरा साढ़े नौ है तो मैं क्या करूँगी, यहाँ पर दस इंच पर एक निशान लगा दूँगी, ठीक है, क्योंकि आधा इंच हमने प्लस कर दिया तो ये मैंने दस इंच पर निशान लगा दिया। अब ये जो एक निशान है ना, ये बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा आपके चारों टक्स को बनाने में, यही एक मेन पॉइंट रहता है, गाइडलाइन का काम करेगा आपके लिए। और मैं बहुत इजी वे में आज टक्स को एक्सप्लेन करूँगी। तो देखिए, सबसे पहले हमने जो दो इंच मार्जिन लिया है ना, उसकी एक सीधी लाइन बना देते हैं ताकि हमें टक्स जब लगाए तो हमें पता रहे। तो ये मैंने मार्जिन वाली लाइन बना दी। अब यहाँ पर हम थोड़ा सा बॉक्स टाइप बना लेते हैं, जो हमने आर्म होल का शेप दिया था जब जैसा बॉक्स था ना, ऐसा बॉक्स बना लेते हैं। अब ये मैंने बॉक्स बना दिया। अब आपका जो बस्ट पॉइंट है ना, इस बस्ट पॉइंट से हम डेढ़ इंच दो इंच की दूरी पर अलग-अलग निशान लगाएंगे। चार टक्स होते हैं, चारों टक्स के लिए सिर्फ आपको डेढ़ इंच और दो इंच याद रखना है, इससे ज़्यादा कुछ भी याद रखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। कि कितना लंबा लेना है टक्स, कौन सा टक्स की कितनी लंबाई रखेंगे, ऐसा कुछ भी आपको ध्यान नहीं रखना है। सिर्फ आपको डेढ़ इंच और दो इंच ध्यान रखना है, ठीक है, बस्ट पॉइंट से। तो सबसे पहले बस्ट पॉइंट की सीट में जिधर हमारी हुक आई की पट्टी होती है ना, गले की साइड इंच टेप रखेंगे और डेढ़ इंच पर एक निशान लगाएंगे। आप एक इंच पर भी लगा सकते हैं, डेढ़ इंच पर भी लगा सकते हैं, पर मैं आपको डेढ़ इंच सजेस्ट करूंगी। डेढ़ इंच परफेक्ट होता है। तो आपको सीधा सीधा उसी की सीध में डेढ़ इंच पर एक निशान लगाना है, बस्ट पॉइंट की सीध में, ठीक है।
ये जो होता है ना एक परफेक्ट तरीका होता है, क्योंकि क्या होता है कि अगर मैं ऐसे बताऊंगी कि आप तीन इंच लंबा टक्स लीजिए, चार इंच लीजिए, तो सभी का बॉडी मेजरमेंट अलग होता है, तो क्या होता है कि परफेक्ट फिनिशिंग नहीं आती है, है ना। इसीलिए आप इस तरीके को फॉलो करें। तो मैंने बस्ट पॉइंट से डेढ़ इंच दूरी पर एक निशान लगाया। अब इधर मैं एक लाइन बना दूंगी। ये देखिए जहाँ पर हमारा निशान था ना, उसके इस तरफ मैंने पूरी एक लाइन बना दी। तो ये आपका एक टक्स बन गया। कितनी दूरी रखी हमने, डेढ़ इंच बस्ट पॉइंट से। अब वापस आपको नीचे की तरफ बस्ट पॉइंट से डेढ़ इंच या एक इंच की दूरी रखना है। अगर ब्लाउज़ की लंबाई ज़्यादा है तो डेढ़ इंच और ब्लाउज की लंबाई कम है तो एक इंच। अभी मेरे केस में ब्लाउज़ की लंबाई कम है ना, तो छोटे लंबाई का ब्लाउज है तो मैं एक इंच लूँगी। अगर आपका पंद्रह तक है ना तो आप यहाँ भी डेढ़ इंच लीजिएगा, जैसे मैंने उस तरफ लिया ना डेढ़ इंच, ऐसे इधर भी आपको डेढ़ लेना है। फिलहाल देखिए यहाँ पर मैं डेढ़ इंच पर निशान लगा रही हूँ, लेकिन मेरे इसमें लंबाई कम है ब्लाउज की, तो मैं एक इंच ही लूँगी। थोड़ा लाइन को ऊपर तक ले लूँगी इस तरीके से। अगर पंद्रह तक आपकी लंबाई है तो आपको डेढ़ इंच दूरी रखनी है बस्ट पॉइंट से। अब इस तरफ एक और टक्स लगाएंगे आर्म होल की साइड, तो आपको बस्ट पॉइंट से अब दो इंच पर एक निशान लगाना है, ठीक है, तिरछा, जैसे आर्म होल की जगह थोड़ा सा टेप को घुमाते हुए आर्म होल की जगह है ना। देखिए मैंने टेप को कैसे रखा है, आर्म होल की सीध में रखा है। डेढ़ इंच का भी ले सकते हैं आप, दो इंच का भी ले सकते हैं। बस्ट पॉइंट से दूरी मैं दो इंच ले रही हूँ। दो इंच पर मैंने एक निशान लगाया। सबसे पहले हमने डेढ़ डेढ़ इंच पर निशान लगाए, अब इसके बाद मैंने दो इंच पर निशान लगाया और इसे आर्म होल वाले में जॉइंट कर दिया, ठीक है, है ना इजी मेथड। अब उसके बाद में यहाँ और यहाँ का टक्स एक बार मैं आपको रिपीट कर दूँ कि ये हमारा कौन कौन सा कितने कितने इंच की बस्ट पॉइंट से दूरी पर था। तो देखिए आर्म होल वाला दो इंच की दूरी पर रहेगा आपका सभी साइजेस में, और ये एक से डेढ़ इंच, मेरे हिसाब से डेढ़ इंच एक परफेक्ट होता है। यहाँ पर एक से डेढ़ इंच आपको देखना है। बाकी जो गले की तरफ वाला है ना, इसमें फिक्स डेढ़ इंच की दूरी रखिए। अब ये जो दोनों टक्स है इनका सेंटर निकाल कर आपको एक डॉट लगा देना है। इन दोनों का सेंटर देखेंगे कहाँ आ रहा है, ये देखिए यहाँ पर आ रहा है ना, तो यहाँ पर अब आपका एक और टक्स बन जाएगा। अब आपको नीचे की तरफ से क्या करना है, जब लंबाई ज़्यादा है ब्लाउज की तो ढाई इंच और लंबाई कम है तो दो इंच पर एक निशान लगाना है। आपका जो एक और टक्स बनेगा ना उसके लिए हम निशान लगा रहे हैं। लंबाई ज़्यादा है तो ढाई इंच, ब्लाउज की लंबाई कम है तो दो इंच। और अब हमने जो दोनों का सेंटर लेकर एक निशान लगाया था ना उसमें मिला देंगे इसे। ये जो वाला डाट है ना, मैंने जो आर्म होल वाला और नीचे वाला डाट था उसका सेंटर लगा दिया।
बस सिंपल सा है, ज़्यादा कुछ नहीं देखना है। अब नीचे वाले में आधा आधा इंच पर निशान लगा देंगे। ये जो डाट होता है ना नीचे वाला, यही एक इंच का होता है, बाकी सब सिंपल डाट होते हैं। आधा इंच भी इसमें नहीं जाता है सिलाई में, बहुत कम कपड़ा ना के बराबर जाता है। कपड़े पर फिर भी क्या एडजस्टमेंट करना है, कितना बढ़ाना है, ये मैं आने वाली वीडियो में आपको बताऊंगी। तो इस तरीके से ये टक्स आपका एक इंच का रहेगा और यहाँ पर बिल्कुल नॉर्मल सा पॉइंट वन पॉइंट टू का रहेगा, बस पॉइंट वन पॉइंट वन दोनों तरफ रहेगा, ज़्यादा बड़ा टक्स नहीं रहेंगे, आधा इंच का भी टक्स नहीं है ये। इस तरीके से आर्म होल वाला भी टक्स ले लेंगे, पॉइंट वन पॉइंट वन इतना टक्स है, ये ज़्यादा नहीं रहेगा। तो इस तरीके से मैंने चारों टक्स की मार्किंग कर ली है, आप देख सकते हैं। ये यहाँ पर जो होता है ना, एक परफेक्ट शेप बनना चाहिए, तब पता चलता है कि आपका टक्स सही है या नहीं। और मैंने जो तरीका बताया है ना, अगर आप इस तरीके से करेंगे तो आपका टक्स hundred and one percent perfect बनेगा। ये जो सर्कल बना है ना, ये सर्कल आपका बनना चाहिए, वरना शेप कहाँ से अच्छा आएगा, आप खुद ही सोचिए। अगर मैं आपको बताती कि आप इतना लंबा टक्स लीजिए तो आप शायद कंफ्यूज हो जाते, लेकिन आप ये तरीका फॉलो कीजिए, बिल्कुल परफेक्ट तरीका है। मैंने अपने एक्सपीरियंस से आप सभी के साथ शेयर किया है। और इस तरीके से ना जो फिटिंग आएगी वो बहुत अच्छी होगी। और ऐसे ही निशान हमें इस तरफ भी लेने हैं, ये टक्स भी दोनों साइड रहेगा, है ना, दोनों तरफ इस टक्स की मार्किंग रहेगी। अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा और आपको लिख कर बता देती हूँ कि कितना क्या रहेगा। तो देखिए ये यहाँ पर आपका बस्ट पॉइंट है, इसी से हमने सारी चीज़ें ली है, कितनी दूरी पर ली है मैंने ये बताया है, फिर भी मैंने यहाँ पर लिख दिया है ताकि आपको पता रहे कि कौन सी चीज़ मैंने कितनी दूरी पर ली है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसे अच्छे से समझिए, इसकी प्रैक्टिस कीजिए। जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे इतनी अच्छी आपकी हैबिट होती जाएगी। और इसकी प्रैक्टिस कर कर मेरे साथ आप इंस्टाग्राम पर भी पिक शेयर कर सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट नीचे डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर जाकर मुझे ज़रूर से फॉलो करें। और कोई दिक्कत आती है तो मैं आपके सवालों के वहाँ पर जवाब दूँगी। तो मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है नहीं ये आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। आज की क्लास कैसी लगी ये भी बताइएगा। तो फिर मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में नई क्लास के साथ, और ऐसे ही सीखते रहिए। फिर मिलते हैं हम, तब तक के लिए बाय बाय गाइस, एंड देखते रहिए वीडियोस को। Thanks for watching all of.